अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम कारी साकिब है। आज हम 103 लेक्चर शुरू कर रहे हैं। जितने भी लेक्चर मेरे हो चुके हैं, अगर आप उसमें नोट करेंगे, थोड़े बहुत कुरान के भी हैं और थोड़े बहुत ग्रामर वगैरह भी है। तो सबसे पहले हमें ये चीज़ फोकस रखनी है कि तवज्जो हमें कुरान समझ में आना शुरू हो जाए। कोई भी आयत की इबारत लिखी भी हो तो उसको हमें समझ में आना चाहिए। तो हम शुरू करते हैं इस लेक्चर को, हम आगे कंटिन्यू करते हैं। आज हम हुरूफ़ इल्लत के बारे में पढ़ेंगे जो कुरान में बहुत इस्तेमाल हुए हैं। वो हैं दो हैं, वाव और या। इन दोनों से पहले ज़बर आती है, ठीक है, इससे पहले भी ज़बर आएगी और या से साकिन से पहले भी ज़बर आएगी। लेकिन कुरान में कुछ जगहों पे आपको इस वाव के ऊपर जज़म नहीं मिलती है और कभी या के ऊपर जज़म नहीं मिलती है। इसकी वजह यह है कि क्योंकि आगे वाला हर्फ दोबारा जज़म वाला आ रहा होता है। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, जब भी आप कुरान की आयत पढ़ें तो आपने चेक करना है, अगर जज़म वाला हर्फ दोबारा आ रहा होगा तो या के ऊपर जज़म नहीं होगी, यानी उस पर कुछ लिखा नहीं होगा, सिर्फ या लिखा होगा। वाव के साथ भी ऐसे ही है, वाव साकिन के बाद दोबारा जज़म वाला हर्फ आ रहा होगा तो इस पे जज़म ख़त्म कर दी जाएगी। और हुरूफ़ मद्दा को इंशाअल्लाह मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, हुरूफ़ मद्दा तीन हैं। तो अलिफ़, वाव और या। अलिफ़ से पहले ज़बर आती है, वाव साकिन से पहले पेश आती है और या साकिन से पहले ज़ेर आती है। ये तो हम पीछे पढ़ चुके हैं।
आज हमने कुरान की आयत, यानी कि आपने ये चीज़ नोट करनी है, कुरान की आयत पढ़ते वक्त अगर वाव साकिन से पहले पेश हो और पेश के बाद वाव तो आ रहा हो लेकिन उसके ऊपर जज़म नहीं हो, क्यों नहीं होगी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तब नहीं होगी जब वाव साकिन यानी सिर्फ वाव के बाद दोबारा जज़म वाला हर्फ लिखा होगा, जज़म या शद, ये चीज़ नोट कर लें, जज़म या शद वाला हर्फ होगा तो इस वाव के ऊपर जज़म ख़त्म कर दी जाएगी। लिखा हुआ वाव होगा लेकिन वाव के ऊपर कुछ नहीं होगा, सिंपल सा है। या के साथ भी ऐसी है, ज़ेर के बाद आपको या मिले और या के ऊपर जज़म हो, लेकिन फिर ऐसा हर्फ आ रहा हो जिस पे जज़म या शद होगी तो या के ऊपर जज़म ख़त्म कर दी जाएगी। ये मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ ताकि आपके लिए आसानी हो। हरूफ इल्लत हमने शुरू किया। हरूफ इल्लत हैं कुरान में दो हैं, इनको वीक लेटर्स कहा जाता है। इल्लत माने होता है कमज़ोर हरूफ, इनकी वैल्यू इतनी नहीं है कुरान में। कुरान के हर अल्फाज की अलग अलग है। कुरान की जितनी बात पढ़े एक एक हर्फ पढ़ने की दस नेकियाँ मिलती। तो मैं समझाने के लिए कह रहा हूँ कुछ हरूफ होते हैं उनकी वैल्यू कम है। हरूफ इल्लत दो हैं, वाव और या। कुरान की आयत पढ़ते हुए आपने चेक करना है वाव साकिन से पहले ज़बर या पेश हो तो वाव के ऊपर जज़म आ सकती है, लेकिन अगर वाव साकिन के बाद दोबारा जज़म वाला हर्फ होगा तो वाव के ऊपर जज़म ख़त्म कर दी जाएगी। मैं आपको कुरान से एग्जाम्पल दे देता हूँ तो आपके लिए आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं एक आयत लिख रहा हूँ कुरान की, यानी कि सूरतुन नास की। तो आपने ये चीज़ नोट करनी है। <clears throat> मैं आगे नहीं लिख रहा, ठीक है, बल्कि मैं आगे लिख देता हूँ, ये आपको क्लियर हो जाएगा। सुदू रिन ना सी। आपने चेक करना है कि अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नासी। अब इस वाले हिस्से को देख लें, या साकिन है, या साकिन के बाद ऐसा हर्फ आ रहा है जिस पे ना तो जज़म है ना शद है।
ना तो जज़म है, ना शद है। तो अब इस या के ऊपर जज़म आपको लाजमन मिलेगी पूरे कुरान में, कुरान की जितनी भी आयतें। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, अल्लज़ी युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास। तो या के ऊपर जज़म आ गई है। कब नहीं, यानी जब ऐसा हर्फ हो या साकिन के बाद जिसके ऊपर जज़म या शद हो। अब इसके ऊपर सिर्फ पेश आ रही है, ना ही जज़म है ना ही शद है, तो अब क्या होगा, या के ऊपर जज़म आपको लाजमन मिलेगी। वैसे लिखा ऐसे कुरान में ऐसे नहीं गया, कुरान में ऐसे लिखा गया। तो ये सारी चीज़ें हरूफ इल्लत हमने आज पढ़े। तो हम मैं कोशिश ये करूँगा कि जितने भी लेक्चर हैं पीछे जो गुज़र चुके हैं वही टॉपिक को तो मैं दोबारा थोड़ा रिपीट कर दूँगा। तो इससे ये होगा कि हमारी रिवीजन भी साथ होती रहेगी। जैसे हम आगे जाएंगे, आगे जा जाते जाते कोई चीज़ नई हम नई, नई चीज़ हम सीखेंगे। तो हरूफ इल्लत का हमें पता होना चाहिए। हरूफ इल्लत कुरान में कौन से कितने हैं, दो हैं। वाव साकिन से पहले ज़बर आती है और या साकिन से पहले भी ज़बर आती है। तो मैं इनके हिस्से कर देता हूँ। वाव साकिन से पहले अगर ज़बर हो तो वावलीन कहते हैं, इनको हरूफ इल्लत भी कहते हैं। एक और इसका नाम है हरूफ लीन भी कहा जाता है। जैसे हम कुरान में देखते हैं हरूफ कायदा जब हम पढ़ते हैं ता वाव ज़बर ताऊ, ता या ज़बर ताई, वाव साकिन से पहले ज़बर आ रही है और या साकिन से पहले भी ज़बर आ रही है। तो हमें ये चीज़, हमें सारी चीज़ हमें पता हो, ये फिंगर टिप्स सब चीज़ें याद होनी चाहिए। याद होने के साथ साथ हमें इसके कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, रट्टा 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 नहीं होना चाहिए। अक्सर बच्चे रट्टा मारते हैं तो ये गलत करते हैं। तो ये हमें ये चीज़ पता लग गई। तो मैं एक एग्ज़ाम्पल साथ साथ वैसे लिख देता हूँ। ये फ़ी की लिखी है मैंने, तो एक मैं लिख देता हूँ फ़िल लैली। अब यहाँ पे आप चीज़ नोट कर रहे हैं, यहाँ पे फ़ा के नीचे ज़ेर है और या के ऊपर कुछ नहीं है। फ़ा के नीचे ज़ेर है, या के ऊपर कुछ नहीं है, क्योंकि या के बाद ऐसा हर्फ आ रहा है जिसके ऊपर शद आ रही है। तो अब इस या के ऊपर जो जज़म थी ख़त्म कर दी गई। यहाँ पे क्या किया था, या पे जज़म थी, क्योंकि आगे वाला हर्फ ना तो जज़म वाला है ना शद वाला है। ये फ़र्क हमने कर लिया। ये चीज़ आपको अगर समझ में आ गई तो मैं तो कहूँगा हमें कुरान समझ में आना शुरू हो गया। इंशाअल्लाह हम चार्ट ऐसे मैं करवा दूँगा आपको, दो चार्ट लाजमी हम करेंगे, कुरान को समझने के लिए काफ़ी हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर आपके लिए तो कोई मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा टाइम निकाल के ये चीज़ हमें नोट करें।
असल बात क्या है, मैं ये चीज़, ये जितनी भी लेक्चर मैं नोट कर रहा हूँ, पहले ख़ुद स्टडी करके, पढ़ के, उसके बाद समझ के फिर ये चीज़ मैं करवाता हूँ। इससे ये होता है कि प्रैक्टिस हो जाती है बंदे के साथ साथ और आहिस्ता आहिस्ता इंसान फिर इस फील्ड में बहुत सी आगे चीज़ें खुद पढ़ा भी सकता है। पढ़ाना कोई मुश्किल नहीं है, प्रैक्टिस मांगती है हर चीज़। तो ये हमें इस चीज़ का हमें पता हो कौन से हुरूफ़ को क्या कहाँ लंबा करना है, असल चीज़ यही है। और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि या साकिन है, उससे पहले ज़बर आ रही तो या लीन बन रहा है। और लाम के नीचे ज़ेर क्यों आ रही है? ये हुरूफ़ जर की वजह से। ये जिस मैंने हिस्से कर दिए हैं तो वन हंड्रेड एक सौ तीन लेक्चर हमारे हो गए हैं। तो कमेंट्स में आप मुझे बता सकते हैं कि आपको ये चीज़ कितनी समझ में आ रही है। और मैं कॉन्टैक्ट नंबर भी लिख दूँगा ताकि आपको ये चीज़ें आप डायरेक्ट कॉल करके मुझसे बात भी कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।